नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Sanjay Khairnar. 200 पेड़ पौधों के बारे में जानकारी देता हूँ। तो आज ऐसे ही आश्लेषा नक्षत्र का पौधा जो नागचंपा है उसके बारे में जानकारी देता हूँ, जो अद्भुत और न मिलने वाला पेड़ है। तो ये मुझे नासिक में बिटको के पास हमें मिला, हाईवे के पास था। तो वीडियो को आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन दबाएं और वीडियो को पूरा देखें। इस पेड़ को cannonball tree बोला जाता है। इसको बॉटनिकल नेम Couroupita Guianensis है। मराठी में इसको तोफन झाड़ या शिवकमल या कैलाशपति बोला जाता है। बैरेंगिटोनिया फैमिली का ये पौधा पेड़ है। तमिल में इसमें नागलिंगम, तेलुगु में मल्लिकार्जुन तथा नागालिंगम बोला जाता है। मराठी में इसको शिवकमल, नागचंपा, कैलाशपति बोलते हैं। यह वृक्ष महावृक्ष को गिनती में आता है, जो सौ साल से ऊपर रहने वाला पेड़ है। ये यह चालीस से नब्बे फीट तक ऊंचा बढ़ता है। हरा छायादार तथा ज़्यादा दिनों तक चलने वाला पेड़ है। यह भारत, श्रीलंका, थाईलैंड, चीन में पाया जाता है, मगर यह ख़त्म होने के कगार पर है। इसलिए इसके सिर्फ पूरी दुनिया में बहुत कम पेड़ बचे हैं। फिर भी यह पेड़ इस पत्ते, फल, फूल, छाल सब कुछ एक अजूबा है। सभी पेड़ों में यह पेड़ भिन्न है। हर पेड़ गोलाई में बढ़ता है, यह पेड़ लंबा ऊंचा बढ़ता है। किसी भी पेड़ के तने में टहनियाँ नहीं होती, सब ऊपर होती है, मगर इसके ज़मीन से लेकर के ऊपर तक फल और फूल के लिए छोटी-छोटी टहनियाँ जैसे बड़ में आती है ऐसे निकली हुई होती है। और इसमें किसी भी पेड़ के टहनी के अंत में फूल लगते हैं, तो इसमें नीचे से लेकर ऊपर तक फूल से भर जाता है ये वृक्ष। इस और बाद में फल फूल से फल बने बनना चालू हो जाता है, जो बड़े कैनन बॉल मतलब तोप का गोला, तो तोप गोले की तरह मतलब नारियल से भी बड़े इसके ये फल बनने लग, लग जाते हैं। इसके तने में ही फनस की तरह ये फल लगते हैं। हर पेड़ के पत्ते तीन से छः महीने तक रहते हैं, मगर यह पेड़ के पत्ते दस से पंद्रह दिन में गिर जाते हैं और नए उगना चालू हो जाते हैं। मतलब साल भर में इसके बहुत से पत्ते नीचे गिरते हैं और नए पैदा होते रहते हैं। इसका फूल भगवान शिव को तन मन धन से कभी अर्पण किया जाए तो मनवांछित इच्छा पूरी हो जाती है। एक हज़ार बेलपत्र चढ़ने के बजाय एक इसका फूल चढ़ाना बहुत महत्व रखता है। इतना इसका महत्व है, क्योंकि ये इस फूल का रचना ही, साइंस भी इसको रचना से हैरान है।
इससे छह पंखुड़ियाँ होती है जो सर्प के आकार की फन है, उन उसकी तरह होता है। और ये अंदर उसका पुंकेसर और स्टिग्मा होता है जो शिवलिंग की तरह दिखता है। ऊपर से भी यह पंखुड़ी <clears throat> ब्राउन कलर से होती है और अंदर से गुलाबी कलर में होती है। और यह पेड़ शिव मंदिर में लगाया जाता है। बुद्धिस्ट भी इसकी पूजा करते हैं क्योंकि बुद्ध का देहावसान मतलब निर्वाण इसी पेड़ के नीचे हुआ था और नए बुद्ध का अवतरण भी इसी पेड़ के नीचे होगा, ऐसी बुद्धिस्ट में मान्यता है। अब इसके मेडिकल गुण बताते हैं। ये एंटीसेप्टिक है, एंटी फंगल है, एंटीगेसिक है, तो ये बहुत काम का वृक्ष है। अभी अभी कुछ दिनों में पता चला है कि ये टीबी में, हाल ही में इसका पता चला है कि टीबी मतलब तपेदिक का संक्रामक रोग होता है जो माइकोबैक्टीरियम से होता है, Tuberculosis के कारण होता है। तो ये पूरी दुनिया में थर्टी परसेंट लोग टीबी से ग्रस्त हैं और आज तक कोई इसकी सही दवा नहीं मिली, मगर हमारे आयुर्वेद में इसका इलाज पहले से था। यह जो पेड़ है यह बड़ा शक्तिशाली एंटी माइकोबैक्टीरियल तत्व है इसमें, जो पत्तों का चूर्ण बनाने से इसमें पाया गया है कि 17.33 परसेंट टीबी के कीटाणुओं को ख़त्म करने का इसमें सामर्थ्य है। ऐसा हाल ही में एक माइकोबैक्टीरियल लैब में अध्ययन से पता चला है। इसके फल से क्लोरोफॉर्म एक्सट्रैक्ट निकाला जाता है जो 52 परसेंट बायोफॉर्म और 9 परसेंट इदिरुबिन निकलता है, जिसमें रोगाणुरोधी गुण पाए जाते हैं, जो भी एस पी सेल लैब में ये भी सामने आया है, जो कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, डायबिटीज़ को कम करता है और फूल और पत्ते का जूस पीने से सर्दी, जुकाम, खांसी, पेट दर्द, चर्म रोग ठीक हो जाते हैं। तथा साउथ अमेरिका में यह पेड़ से मलेरिया की दवा बनाई जाती है। फल का पदार्थ इंसेक्ट रिप्लेसमेंट ऑर्डर का काम करता है। इसलिए जंगली तथा आदिवासी लोग जो रात में शिकार करने निकलते हैं तो इसके फल को संभाल कर रखते हैं और जब रात में शिकार करने निकलेंगे तब इसका पदार्थ जो फल का वो पूरे शरीर पर लगाते हैं, जो मच्छर कोई कीड़ा उसको काटता नहीं। दांत दर्द हो, मसूड़े सूजन हो, कीड़ा लगा हो, तब इसका पत्ता और एक कपूर की गोली रखकर चबाने से दांत दर्द, कीड़ा दर्द ठीक हो जाता है, क्योंकि आपको चबाने से थोड़ा सा जीभ को अलग सा लगता है। <clears throat> तथा घाव होने पर कीटाणु खत्म करने के लिए इसका पत्ता का लगाने से घाव ठीक हो जाते हैं। ऐसा ये फूल बहुत महत्वपूर्ण भी है इसका। फूल में भी ये देखो, ये फूल जो है इसमें नाग की तरह इसमें नगर नज़र आता है। सब जगह नाग चारों तरफ से फैले हुए, मतलब ऊपर हजार नाग हो गए, नीचे भी हजार, उसमें बीच में होता है उसमें स्टिग्मा जो शिव का दे दे देखो इस तरह से ये नज़र आता है, पिंड की तरह ये दिखता है, इसलिए ये भगवान शिव को बहुत प्रिय है।
तो यह भगवान शंकर के पिंड की तरह नजर आता है, इसलिए यह फूल भगवान शंकर को बहुत प्रिय है, इसलिए नागचंपा इसी को बोला जाता है। असली नागचंपा यही है। तो आप ज़रूर भगवान शिव के मंदिर में एक बार ये फूल चढ़ाए, अपनी मनोकामना बताने से ज़रूर उस पूरी होगी। तो ये फूल ज़रूर चढ़ाए। मंदिर के आगे, राम मंदिर के आगे या मारुति मंदिर के आगे ज़रूर इस पेड़ को लगाए और वृक्ष को लगाने में बढ़ावा दे। और हर आदमी ने ज़िंदगी में एक पेड़ ऐसा बड़ा जो सौ साल से ऊपर जीता है, जीने वाला पेड़ ज़रूर लगाना चाहिए। और ये पेड़ लगाने के बाद पंद्रह साल के बाद इसको फूल आता है और फिर उसमें जो फल आता है वो डेढ़ साल के बाद नीचे गिरता है, पक के नीचे गिरता है। इसके फल बंदर खाते हैं, कच्चे रहते हैं तब। उसके बाद जब पक जाता है तो इसमें से स्मेल्स, बदबू सी निकलती है और इसलिए उसको मच्छर इससे दूर भाग जाते हैं। तो यह पेड़ बहुत काम का है। तो मेरे ऐसे ही वीडियो आगे देखने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं, लाइक करें, शेयर करें और इस पेड़ के बारे में और कुछ आपको जानकारी है तो ज़रूर कमेंट्स में लिखें। तथा इस पेड़ के आपको पौधा चाहिए या बीज चाहिए तो ज़रूर कमेंट्स करें, हम आपको ज़रूर ये इसके बीज आपको बाय कुरियर भेज देंगे। तो आप मेरा वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।
आगे के वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं, साथ में लगा बेल बटन दबाएं और शेयर करें दोस्तों को। नई नई वीडियो आपको फ्री में मिलती रहेगी। धन्यवाद।